हेलो दोस्तों, Kamai Ka Adda यूट्यूब चैनल में आप सभी का स्वागत है। आज यहाँ पर हम बात करेंगे एक ऐसे शानदार सेक्टर के बारे में जो फ्यूचर में काफ़ी डिमांडेड तो रहेगा ये सेक्टर, उसी के साथ ये कंपनी पूरे इंडिया में नंबर वन परफॉर्मेंस कर कर ऑलरेडी दिखा रही है और आने वाले समय में भी नंबर वन ही बनने की तैयारी है, क्योंकि कंपनी ने इतने बड़े प्लान लेकर अपने यहाँ पर बिजनेस को एक्सपांड करना स्टार्ट कर दिया है। और दोस्तों इसका बिजनेस काफ़ी वैल्यूबल तरीके से आगे बढ़ रहा है और कंपनी शेयर होल्डर को भी बढ़िया रिटर्न भी कमा कर दे रही है। अभी यहाँ पर जो कंपनी के अंदर एक तो देखिए मैनेजमेंट एग्रेसिव वर्क कर रहा हो, साथ ही बड़े जो निवेशक है वो लगातार स्टेक बढ़ा रहे हो एंड कंपनी के बिजनेस में भी हमें नंबर जो कंपनी के क्वार्टरली इम्प्रूव होते हुए नज़र आ रहे हो, तो ऐसे कंपनी पर नज़र रखना हमारा काम है। और देखिए ये सेक्टर कोई आउटडेटेड नहीं है। मैं आपको कहूँगा कि आप ऐसे ही स्टॉक्स और ऐसे कंपनीज पर अभी नज़र रखिए जो आने वाले समय में काफ़ी बेनिफिशियल साबित होंगे, और ख़ास कर कर मिड कैप और यहाँ पर स्मॉल कैप के कंपनीज जिनके अंदर पोटेंशियल अच्छा हो और उनका मैनेजमेंट भी बढ़िया हो। आप यहाँ पर ऐसी अपनी वेल्थ जनरेट कर देंगे ना आने वाले समय में कि आप यहाँ पर फाइनेंशियल फ्रीडम को भी अचीव कर सकते हैं। देखिए दोस्तों, रिस्क और रिवॉर्ड वो दोनों एक साथ साथ चलते हैं, इसमें कोई डाउट नहीं है। और ये आज आप समझ ले या आने वाले दस साल या पाँच साल के बाद समझ ले, बट ये बात सही है, जितना ज़्यादा आप रिस्क लेते हैं उतना ही ज़्यादा आप पैसा कमाते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं एक इंटरेस्टिंग कंपनी की पूरी डिटेल्स। वीडियो अच्छा लगे, मेरे एफर्ट पसंद आए तो डेफिनेटली दोस्तों लाइक सब्सक्राइब करना, कमेंट में बताना कोई क्वेश्चन क्वेरीज आपके माइंड में हो। lithium battery मैन्युफैक्चरिंग से लेकर ये company industrial batteries, automotive industry से रिलेटेड, यहाँ पर जो कमर्शियल यूज या यहाँ पर हम देखें सोलर से रिलेटेड इंडस्ट्रीज़ में यूज रहे तो सभी प्रकार के बैटरीज मैन्युफैक्चरिंग कंपनी करती है। यहाँ पर मैं आपको इंडिया के अंदर lithium battery सेक्टर जो आने वाले समय में ग्रो करने वाला है उसके बारे में बताता हूँ। The Indian lithium battery market size is estimated at US dollar two point four eight billion in two thousand twenty three.
and is expect to reach US dollar 5.49 billion by 2028। यानी कितना इंप्रूवमेंट हो रहा है सी एच आर के हिसाब से देखेंगे तो सत्रह प्रतिशत, सत्रह प्रतिशत नॉट अ जोक, बहुत बड़ी बात है, ये बहुत बढ़िया सेक्टर है और आप सभी को ऐसे सेक्टर पर नज़र रखनी ही चाहिए। यहाँ पर हम दोस्तों जिस कंपनी के बारे में बात कर रहे हैं उस कंपनी का नाम है एसिड इंडस्ट्री। अभी यहाँ पर इस कंपनी में जो कंपनी को चलाने वाले पर्सन है, director and CEO, chief executive officer जिसे हम कह सकते हैं, अकॉर्डिंग टू यहाँ पर देख लीजिए managing director and CEO Acid Industry, the company subsidiary Acid Energy Private Limited has secure order worth around 700 crore from lithium ion packs and modules during the financial year 2023। ये जो यहाँ पर एसिड एनर्जी प्राइवेट लिमिटेड जो कंपनी है, एसिड इंडस्ट्री की सब्सिडी कंपनी है और आप यहाँ पर ज़रूर जानकारी ले सकते हैं इसके बारे में। अभी ये जो काम कर रहे हैं lithium battery के अंदर बहुत ही सुपर परफॉर्मेंस इस कंपनी का ऑलरेडी यहाँ पर इंडिया के अंदर दिखाई दे रहा है। कर्नाटका के अंदर ये पूरा मैन्युफैक्चरिंग करते हैं और बहुत ही ज़बरदस्त तरीके से बिजनेस इंप्रूव ये कर कर दिखा रहे हैं। एंड अभी यहाँ पर और आप पढ़ सकते हैं, the estimated investment for lithium ion cell manufacturing facility is expected to be close to rupees 6,000 crore over the next 8 to 10 year. During the financial year 2023, the company has invested around 715 crore through equity EESL for setting up the greenfield units. तो आप यहाँ पर देख लीजिए कि कंपनी किस वे में परफॉर्म कर रही है। मैं सिर्फ एक्शन जो मैनेजमेंट तरफ से हो रहे हैं उसके बारे में पहले बता रहा हूँ, जिससे आपको पता चले। एंड दोस्तों सिर्फ कोई पर्टिकुलर सेक्टर में कंपनी ऐसा परफॉर्म कर रही है ऐसा नहीं है, इसके पास डबल डिजिट का परफॉर्मेंस ग्रोथ का है। ये यूरोपियन मार्केट में भी एंड दोस्तों यहाँ पर इंडिया के अंदर भी अपना परफॉर्मेंस तेज़ी से कंपनी इंप्रूव कर रही है।
सोलार एनर्जी सेक्टर रहने दो, ये देखिए यहाँ पर उन्होंने बताया डबल डिजिट ग्रोथ इनकी कहाँ से आ रही है और क्यों ये आगे आने वाले समय में परफॉर्म कर कर दिखा सकते हैं। ऑटोमोटिव इंडस्ट्रीज़, ये जो डिविजन्स या जो भी यहाँ पर हम देखेंगे जितनी भी टू व्हीलर फोर व्हीलर सभी जितने व्हीकल या ऑटो सेक्टर है, ये जो इम्प्रूव कर रहा है, इन सभी को बैटरी लगते हैं। चाहे इलेक्ट्रिक व्हीकल रहने दो आपके पास का या नॉर्मल पेट्रोल डीजल पे का जो भी व्हीकल, उन सभी को बैटरी लगती है, आप सभी को पता ही है। तो इसका बेनिफिट इस कंपनी को ऑलरेडी मिल रहा है। एंड स्ट्रॉन्ग डिमांड आप यहाँ पर जैसे मैंने आपको बताया कि ये जो सेक्टर है सोलार, टेलीकम्युनिकेशन, यहाँ पर ट्रांजेक्शन से रिलेटेड रेलवे सेक्टर, यहाँ पर आई यू वी यू पी एस से रिलेटेड सच ऐसे बहुत से सेक्टर्स है जो इनके लिए बहुत अच्छी स्ट्रेंथ रखते हैं यहाँ पर डिमांड से related. Acid industry, lithium ion battery, ये सभी कंपनी मैन्युफैक्चरिंग कर रही है और आपको ये पूरे डिटेल्स देखने चाहिए। एंड जो अभी आने वाला समय इलेक्ट्रिक व्हीकल का बहुत ज़्यादा डिमांडेड दिखाई दे रहा है, तो इसका भी फ़ायदा इनको ज़रूर मिलेगा। अभी यहाँ पर जैसे मैं कंपनी के बारे में आपको बताना चाहूँगा, एसिड इंडस्ट्रीज़ का जो शेयर अभी ढाई सौ रुपये के करीब राउंड फिगर ही चल रहा है और ऐसे स्टॉक में निवेश करना फ़ायदेमंद रहेगा, इसमें कोई डाउट नहीं है, क्योंकि पिछले छः महीने में इस स्टॉक ने जो इम्प्रूवमेंट कर कर दिखाई वो अब तक कभी दिखाई भी नहीं थी। और आप यहाँ पर जैसे इसके पाँच साल के चार्ट पैटर्न को देखेंगे तो काफ़ी बढ़िया यहाँ पर एसिड इंडस्ट्री के शेयर ने परफॉर्म कर कर दिखाया। जो लेवल थे 2019 के उसको क्रॉस ओवर कर कर ये स्टॉक आगे बढ़ रहा है। और यहाँ पर मैं आपको ये भी बताना चाहूँगा कि ये जो ब्रेकआउट है बहुत ही अच्छा है और हम 2019-18 तक का कह सकते हैं कि इसने ब्रेकआउट कर कर दिखाया, तो पोटेंशियल अच्छा है। और उसके पीछे ओनली एंड ओनली जो रीज़न है कंपनी की जो बढ़ती हुई अपने अंदर की ग्रोथ, कंपनी का जो परफॉर्मेंस है वो तेज़ी से कंपनी आगे बढ़ाते हुए नज़र आ रही है। और मैं जैसे आपको यहाँ पर इसके फंडामेंटल के बारे में कुछ और पॉइंट्स बता देता हूँ। थोड़ा यहाँ पर हम कंपनी के वेबसाइट को भी विजिट करेंगे जिसके अंदर आपको देखने को मिलेगा। ये देखिए, ऑटो सेक्टर से जुड़े हुए सभी कंपनीज के लिए मैन्युफैक्चरिंग करती है बैटरी ये कंपनी। इंडस्ट्रियल बैटरी से रिलेटेड, इंडस्ट्रियल यानी जितनी भी इंडस्ट्रीज़ है, छोटे मोटे बैंक्स वगैरह सभी के लिए ये कंपनी बैटरी बनाकर देती है। इन्वर्टर बैटरीज रहने दो, यहाँ पर यूपीएस बैटरीज रहने दो, चाहे सोलर सॉल्यूशन रहने दो, जनरेटर से रिलेटेड रहने दो, होम यूपीएस सिस्टम्स रहने दो, या सबमरीन या ई रिक्शा, इलेक्ट्रिक व्हीकल की बैटरी रहने दो, ये सभी बैटरीज ये कंपनी बनाती है। एंड इसके यहाँ पर हम रेवेन्यू का सोर्स देखेंगे तो आपको ऑलरेडी दोस्तों 74% एसिड इंडस्ट्रीज कंपनी का पूरा बैटरी सेक्टर से रेवेन्यू आता है और ये पूरे अलग-अलग सेक्टर में काम करती है। लीडिंग स्टोरेज बैटरी मैन्युफैक्चरिंग करती है कंपनी, बहुत अच्छी। ऑटोमोटिव, इंडस्ट्रियल, सबमरीन, ये सभी आपको ज़रूर दिखाई देगा। एंड यहाँ पर डिस्ट्रीब्यूशन नेटवर्क देखेंगे तो इनके पास यहाँ पर वेयर हाउसेस है डेढ़ सौ प्लस, सेल्स ऑफिस एंड यहाँ पर five thousand, fifty five thousand direct and indirect dealers available है यहाँ पर आप देख सकते हो। कस्टमर्स की बात करें तो आपको बहुत से अलग-अलग यहाँ पर कंपनीज इनके कस्टमर देखने को मिलेंगे। टाटा है, एनटीपीसी है, इंडस टावर्स है, यहाँ पर आपको बहुत से बीएसएनएल कंपनी है, गोदरेज है, जनरल इलेक्ट्रिक्स है, सिप्ला है, ऐसे बहुत अच्छे और सुप्रीम बिजनेस करने वाले कंपनीज क्लाइंट दिखाई देंगे। इंडस्ट्रियल एरिया से कंपनी का रेवेन्यू आता है तीस परसेंट, नॉन इंडस्ट्रियल से आता है सत्तर प्रतिशत, यानी कि उसके अंदर ऑटो इंडस्ट्रीज आते हैं। डोमेस्टिक मार्केट से कंपनी इंडिया से कमाती है नाइन्टी थ्री परसेंट का रेवेन्यू और सेवन परसेंट कमाती है बाहर से। पचास देशों से भी ज़्यादा बिजनेस फैला है। कार यहाँ पर कारपोरेट जो कोलाब्रेशन है उन्होंने बहुत से कंपनियों के साथ किए, जापान, अमेरिका, अदर कंट्रियों के सभी अच्छे खासे इनके साथ रिलेशन देखने को मिलते हैं। ये बहुत अच्छी कंपनी बनने की पूरी एबिलिटी रखती है। अभी सिर्फ आप पर डिपेंड रहेगा कि आप इसके अंदर कैसे अपना परफॉर्मेंस रख पाते हैं। और जो बड़ा पॉइंट मैं आपको डिस्कस करना चाहता था वो दोस्तों कंपनी की शेयर होल्डिंग। जून 2023 में अगर आप देखेंगे एफ आई एस का स्टेक 10% से सितंबर 2022 से वो जाकर पहुंच गया अभी 2000 जून 2023 के अंदर 12%, 10% से 12%, यानी एफ आई एस को पता चल गया है बिजनेस तगड़ा इंप्रूवमेंट करने वाला है। और D I S also same, सितंबर में सिर्फ 17% स्टेक रखते थे, वो अभी 19% पर आ गए और बेच कर निकल गए। पब्लिक देखिए 25 से 21% पर आ गए, यानी आपको समझ में आता ही होगा कि क्या हो रहा है एसिड इंडस्ट्री के अंदर। यहाँ पर आप नज़र रख सकते हो इस कंपनी के परफॉर्मेंस पर। थोड़ा आपको सिचुएशन जैसे ठीक लगे वैसा आप यहाँ पर इसके अंदर निवेश करने से रिलेटेड सोच सकते हो। Thank you so much. मुझे लगता है कि ऐसे ग्रोथेबल स्टॉक आपके लिए बढ़िया अच्छा सपोर्ट करेंगे आने वाले समय में रिटर्न कमा कर देने में।